नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Swastik Classes में। दोस्तों, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा की दृष्टि से हम लोग सामान्य ज्ञान व समसामयिक घटनाओं का अध्ययन कर रहे हैं। उसी कड़ी में आज हम फिर से पंद्रह प्रश्नों को लेकर आपके बीच में हाजिर हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा जारी सूची में, जो कि 2 मई 2018 को जारी हुई, ये प्रश्न में कह रहे हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा जारी सूची के अनुसार विश्व का सर्वाधिक प्रदूषित शहर है। तो इसका पहला ऑप्शन है कानपुर भारत, दूसरा ऑप्शन है इस्लामाबाद पाकिस्तान, तीसरा ऑप्शन है नई दिल्ली भारत, और चौथा ऑप्शन है नन ऑफ दीज, इसका मतलब इनमें से कोई नहीं। तो आइए इसका सही आंसर जान लेते हैं। मित्रों, इसका सही उत्तर है कानपुर भारत। सभी लोग टिक कर लेंगे, कानपुर भारत। प्रदूषण की दृष्टि से इस समय यह जो है नंबर एक पर है विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार जारी सूची के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, मैन बुकर पुरस्कार 2018 की विजेता हैं। मैन बुकर पुरस्कार 2018 की विजेता हैं। पहला ऑप्शन है किरण बेदी, दूसरा ऑप्शन है एना बर्न्स आयरलैंड, तीसरा ऑप्शन है अरुंधति राय और चौथा ऑप्शन है नन ऑफ दीज, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है एना बर्न्स। सभी लोग ध्यान से देखेंगे, याद कर लेंगे और नोट कर लेंगे, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है? एना बर्न्स आयरलैंड। मित्रों, यहाँ एक बात और बताना चाहेंगे कि इनको मैन बुकर पुरस्कार, इनकी एक बहुत ही फेमस रचना है अभी हाल ही में, मिल्क मैन, ये देखिए रचना लिखी गई है मिल्क मैन, इसी के लिए जो है खास कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। आप लोगों को पता होगा नोबेल पुरस्कार दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो कि कई क्षेत्रों में दिया जाता है, जैसे साहित्य है, शांति है, चिकित्सा है, रसायन है, भौतिकी है। तो वैसे इसमें पूछ रहा है कि एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। इसमें दो देखिए ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है रेमन मैग्सेसे अवार्ड को, दूसरा ऑप्शन भारत रत्न को, तीसरा ऑप्शन है ए व बी दोनों को, और चौथा ऑप्शन है पद्म विभूषण को। तो आइए इसका सही आंसर जान लेते हैं। इसका सही आंसर है रेमन मैग्सेसे अवार्ड को। एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? रेमन मैग्सेसे अवार्ड को। आप सभी लोग टिक कर लेंगे इसको।
अगला क्वेश्चन है, इक्कीसवें फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप का शुभंकर था। मित्रों, अभी ये हाल ही में संपन्न हुआ है, इक्कीसवां फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप। तो इसमें पहला विकल्प है पांडा, अगला है शेर, अगला है जाबी वाका, ब्रैकेट में चश्मा पहने भेड़िया, और अंतिम है नन ऑफ दीज, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है जाबी वाका, चश्मा पहने हुए भेड़िया, यही जो है फुटबॉल वर्ल्ड कप फीफा जो हुआ था उसका शुभंकर था। ठीक, अगला क्वेश्चन है, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल 2018 का आयोजन हुआ। इसका मतलब ये पूछ रहा है कि इक्कीसवां जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ कॉमनवेल्थ गेम, उसका आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली, भारत, पहला ऑप्शन है। अगला है ए व सी दोनों, यानी कि नई दिल्ली और रूस दोनों, तो इस तीसरा ऑप्शन रूस है, और लास्ट है गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया। तो मित्रों, इसका सही जवाब है गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया। सभी लोग टिक कर लेंगे और याद कर लेंगे। मित्रों, एग्जाम की दृष्टि से अड़सठ पाँच सौ की दृष्टि से अड़सठ हज़ार पाँच सौ जो वैकेंसी आने वाली है उसकी दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की श्रृंखला है ये। हमने आपको पहले ही भी बताया था कि आपको प्रतिदिन क्वेश्चंस दिए जाएंगे और दिए जा रहे हैं। आप लोग बस अपनी तैयारी जारी रखेंगे, सफलता निश्चित रूप से आप लोगों को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, आगे देखते हैं। एग्ज़ाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक या लेखिका हैं। इसमें पूछ रहा है कि एक पुस्तक है एग्ज़ाम वॉरियर्स, उसके लेखक या लेखिका कौन है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, श्री सुशील मोदी, अगला ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, अगला ऑप्शन है शिव श्री रामनाथ कोविंद जी, और नेक्स्ट है अंतिम ऑप्शन है नन ऑफ दीज, यानी कि इनमें से कोई नहीं है। तो मित्रों, इसका सही जवाब जो है वो बी है, नरेंद्र मोदी। एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो नरेंद्र मोदी हैं, वर्तमान प्रधानमंत्री, हमारे देश के वर्तमान प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है, तो ऑप्शन देख लेते हैं, 10 नवंबर, 11 नवंबर, 10 फरवरी और लास्ट है 11 फरवरी। तो इसका सही जवाब है 11 नवंबर। सभी लोग याद कर लेंगे, टिक कर लेंगे। आप इसका नोट्स बनाते चलेंगे दोस्तों, आप जो है नोट्स इसका बनाते चलेंगे, या फिर हमारे telegram group में इस पीडीएफ आपको सेंड कर दिया जाएगा, आप उसको निकलवा सकते हैं। जैसे आप कर सकते हैं, जैसा आप बेटर समझें, आप उसी हिसाब से तैयारी करते रहें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ संपन्न हुआ? इससे पूछ रहा है कि तैंतीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ संपन्न हुआ? इसका ऑप्शन है देखिए सिंगापुर, नेक्स्ट है मलेशिया, नेक्स्ट है जेनेवा और लास्ट है नई दिल्ली। तो मित्रों, इसका सही जवाब है सिंगापुर। सभी लोग याद कर लेंगे, देख लेंगे, टिक करेंगे कि सिंगापुर। सही जवाब क्या है? सिंगापुर।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के नए गठित राज्य तेलंगाना का राजकीय पशु है। भारत के नए गठित राज्य तेलंगाना का राजकीय पशु है। तो मित्रों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत का जो अभी अंतिम नया जो नवगठित राज्य है वह तेलंगाना है। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं चंद्रशेखर राव जी हैं और उसकी जो राजधानी है अमरावती प्रस्तावित है। फिलहाल दस वर्षों के लिए अभी हैदराबाद ही है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि इसका राजकीय पशु क्या है, तो आइए ऑप्शन में देख लेते हैं। पहला ऑप्शन दिया है भालू, दूसरा ऑप्शन चीता, तीसरा है हिरण ब्रैकेट में जिंका और लास्ट है नन ऑफ these, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका मित्रों सही ऑप्शन है हिरण। वो हिरण में भी एक प्रकार, विशेष प्रकार का हिरण है, ब्रैकेट में लिखा है जिंका, वही जो है तेलंगाना का राजकीय पशु है। तो आइए मित्रों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 6 दिसंबर 2017 को तीन तलाक बिल पर सहमति जताने वाला पहला राज्य बना। इसमें पूछ रहा है कि तीन तलाक जो बिल दिया आया है उसका जो है उस पर सहमति कौन सा राज्य सबसे पहले सहमति जताया। तो इसका ऑप्शन दिया है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और जम्मू कश्मीर। तो मैं तो जम्मू कश्मीर तो हो ही नहीं सकता, आप लोग खुद कल्पना कर सकते हो कि तीन तलाक बिल पे सहमति कैसे देगा। तो यहाँ पे सही उत्तर है इसका अपना उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश ने तीन तलाक बिल पर सबसे पहले सहमति जताई है, तो इसका सही आंसर आप टिक कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 4 दिसंबर 2017 को एनसीआर में, एनसीआर का मतलब मित्रों एनसीआर आप सभी लोग जानते होंगे, एनसीआर का मतलब नेशनल कैपिटल रीजन यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के किस ज़िले को शामिल किया गया। जैसे आप लोगों को पता होगा मित्रों कि उत्तर प्रदेश के कई ज़िले, लगभग 7 से 8 ज़िले पहले से ही एनसीआर में शामिल हैं और 4 ज़िले प्रस्तावित थे। तो उसमें यही पूछ रहा है कि आ, जो अंतिम है अभी लास्ट में जल्द ही कौन सा ज़िला शामिल किया गया। तो इसका ऑप्शन दिया है जौनपुर, सुल्तानपुर, आगरा और शामली। तो इसमें आपका लास्ट है शामली, टिक कर लेंगे सभी मित्र। इसका क्या आंसर है, शामली को अभी हाल ही में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, फरवरी 2018 में सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा की गई? फरवरी 2018 में सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा की गई? पहला ऑप्शन है कृष्णा सोबती को, बी है आनंद मिश्रा को, अगला है निर्मला सीतारमण को और लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ these, यानी कि कोई नहीं। तो इसमें सही ऑप्शन है मित्रों, आप देख लीजिए, विकल्प आप देख लीजिए, कृष्णा सोबती, आनंद मिश्रा, सी निर्मला सीतारमण और नन ऑफ these. तो इसका सही जवाब है कृष्णा सोबती। मित्रों ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए 18 में किसे चुना गया? कृष्णा सोबती को।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फरवरी 2018 में, फरवरी 2018 में वतन को जानो, वतन को जानो कार्यक्रम संपन्न हुआ। इसमें पूछ रहा है कि ये कार्यक्रम हुआ था फरवरी 2018 में, उसका नाम था वतन को जानो, उसका टाइटल रखा गया वतन को जानो। तो ये कार्यक्रम किस राज्य में संपन्न हुआ, यही पूछ रहा है। पहला ऑप्शन है पंजाब में, दूसरा है जम्मू कश्मीर, तीसरा राजस्थान और चौथा उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर है मित्रों जम्मू कश्मीर। वतन को जानो कार्यक्रम फरवरी 2018 में कहाँ संपन्न हुआ? तो जम्मू कश्मीर में। आप सभी लोग टिक कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। फरवरी 2018 में ही पूछ रहा है, फरवरी 2018 में लड़ाकू विमान को अकेले उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, न्यूज़पेपर में आया था, आप लोग अगर पढ़े हों। फरवरी 2018 में लड़ाकू विमान को अकेले उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो ऑप्शन इसके हैं, देख लीजिए, आरती सक्सेना, गीता भटनागर, अवनी चतुर्वेदी और नन ऑफ these, यानी कि कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है मित्रों, आप सभी लोग टिक कर लेंगे और याद कर लेंगे, अवनी चतुर्वेदी, अवनी चतुर्वेदी। मित्रों आपको जो भी क्वेश्चन प्रोवाइड किए जा रहे हैं एग्जाम की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण हैं, आप जो है इनको ज़रूर तैयार करेंगे और आपसे जितना हो सके आप जितना कर सकते हैं अपनी ओर से कोशिश करिए, तैयारी करिए और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को आप खुद खुद भी ढूंढिए और पढ़ते रहिए, जिससे एग्ज़ाम आपका अच्छा एग्ज़ाम हो, बेटर हो, किसी प्रकार की आपको प्रॉब्लम ना होने पाए। ठीक, तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवां क्वेश्चन। वर्तमान में रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष हैं। इसे पूछ रहा है कि वर्तमान में रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष हैं। मित्रों पहला ऑप्शन दे रहा है अश्विनी लोहानी, अगला ऑप्शन है अजय त्यागी, सी ऑप्शन है पीयूष गोयल और लास्ट ऑप्शन है नन ऑफ these. तो इसका मतलब नन ऑफ these का मतलब जान रहे हैं, इसमें से कोई नहीं। तो इसमें पीयूष गोयल देखिए मित्रों, सी नंबर पे पीयूष गोयल दे रहा है। तो आप सभी लोगों को पता होगा कि पीयूष गोयल रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष नहीं हैं, बल्कि वर्तमान में ये हमारे जो है रेल मंत्री हैं। ठीक, अजय त्यागी का नाम दे रहा है, अजय त्यागी भी नहीं है। और तो बचे कौन? अश्विनी लोहानी। मित्रों इसका सही आंसर क्या है? अश्विनी लोहानी। रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष इस समय कौन है? रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी हैं। तो मित्रों आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। आप तैयारी करते रहिए, हम आपसे यही उम्मीद करेंगे कि आपको जो भी प्रश्न दिए जा रहे हैं आप उनको तैयार कर लेंगे बखूबी और एग्ज़ाम की दृष्टि से आप उनको तैयार करके एग्ज़ाम में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। इसी उम्मीद के साथ मित्रों आपसे निवेदन है, रिक्वेस्ट भी है कि प्लीज़ आप चैनल को जो है सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने मित्रों को शेयर करिए, क्योंकि बहुत से मित्र हमारे और आपके तैयारी कर रहे हैं, उनको भी मैटर चाहिए, अच्छे प्रश्न चाहिए, तो उनको भी प्रश्न अवेलेबल हो जाएंगे आप शेयर करेंगे तो। इसी के साथ thank you मित्रों, धन्यवाद।